Hello friends, Competition Community के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मैं कमलेश कुमार सिन्हा आज से आपकी भारतीय इतिहास की जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की जो सीरीज़ है, जिसे हम छत्तीसगढ़ si को फोकस करते हुए हमने शुरुआत की है, उस श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए हम आज पहले भाग का अध्ययन करेंगे। इसमें भारतीय इतिहास के प्राचीन भारत के प्रश्नों को हम देखेंगे। तो प्राचीन भारत के प्रश्नों की शुरुआत हम लोग आज कर रहे हैं और ये सीरीज़ आपकी ऐसे ही चलती रहेगी। तो चलिए देखते हैं हम पहला प्रश्न हमारे पास क्या है। तो पहला प्रश्न हमारे पास है, भारतीय पुरातत्व का जनक किन्हें कहा गया है? भारतीय पुरातत्व यानी भारतीय इतिहास तो अलग चीज़ है, बट भारतीय पुरातत्व भारत में यानी जो इतिहास की शुरुआत हुई, यानी खोजों की शुरुआत हुई, archaeological archaeological survey of India की शुरुआत हुई, तो शुरुआत करने वाले कौन थे? तो वो शुरुआत करने वाले व्यक्ति थे जिनका नाम था अलेक्जेंडर कनिंघम। तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट होगा। अलेक्जेंडर कनिंघम ने ही भारत में 1861 में, 1861 में इसकी शुरुआत की थी। साथ ही साथ इसी, इसी डिपार्टमेंट से एक और व्यक्ति आगे चलकर निकले जिन्होंने प्राग ऐतिहासिक काल या प्री हिस्ट्री की खोज की शुरुआत की। तो प्री हिस्ट्री यानी प्राग ऐतिहासिक काल की खोज की शुरुआत कैसे हुई? यहाँ पर वो टाइम था पाषाण काल का, और पहली बार पाषाण काल यानी उसकी शुरुआत हुई थी तो उस समय रॉबर्ट ब्रूस फुट करके एक यहाँ पर व्यक्ति थे, उन्होंने Pallavaram, Pallavaram Robert Bruce Foote, Robert Bruce Foote, Robert Bruce Foote नाम के व्यक्ति ने 1863 में, 1863 में पल्लावरम तमिलनाडु में एक हैंड एक्स खोजा था जो आदि मानव के द्वारा यूज़ किया गया था, और वहीं से ही हमारे यहाँ पाषाण काल के खोजों की शुरुआत हो गई थी। तो यहाँ पर याद रखिएगा, एक हैंड एक्स खोजा था किसने? रॉबर्ट ब्रूस फुट ने, और कहाँ पर? तमिलनाडु के पल्लावरम में, पल्लावरम में। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है हमारे पास, निम्न में से कौन सा स्थल है जो प्राग ऐतिहासिक चित्रकला के लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस है? बहुत ही ज़्यादा। प्राग ऐतिहासिक काल यानी फिर से प्री हिस्ट्री की बात चल रही है, और प्री हिस्ट्री यानी कि स्टोन एरा की बात हो रही है। और स्टोन एरा में आज की तरह की पेंटिंग्स नहीं दिखेगी आपको, आज की तरह की पेंटिंग नहीं है, ये पहले की रॉक पेंटिंग्स हुआ करती थी जो पत्थरों पर बनाई जाती थी, चित्रकारी बनाई जाती थी। जैसे कि एक एग्जाम्पल ले लूँ, छत्तीसगढ़ में भी आपका जो चितवा डोंगरी है, चितवा डोंगरा की गुफाओं में आप जाएंगे तो उन गुफाओं में भी आपको इस प्रकार की चित्रकारी देखने मिल सकती है जो आदि मानव ने की थी। तो वैसे ही आपको यहाँ पर जो चार ऑप्शन में दिए हुए हैं, तो इसमें से कौन सा ऐसा फेमस जगह है जहाँ पर आपको ऐसी चित्रकारी देखने मिलती है? तो ये आंसर सबके सब जानते तो होंगे, फिर भी यहाँ पर कई बार कंफ्यूजन हो जाता है। तो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन नंबर बी है वो करेक्ट है, भीमबेटका की गुफाएं बहुत ही ज़्यादा फेमस जगह है, और ये पड़ेगा कहाँ? मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में। तो ऑप्शन नंबर बी जो पड़ेगा मध्य प्रदेश में, भीमबेटका की गुफाएं, जहाँ पर आदि मानव की बनाई गई चित्रकारी आपको देखने मिलती है, केव पेंटिंग्स या बोलना चाहिए रॉक पेंटिंग्स आपको देखने मिल जाती है। क्लियर है? अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन से ऐसा स्थल है जिसे तीन नगरों के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तीन नगरों के अवशेष प्राप्त हुए हैं। यानी तीन नगर यानी शहर को, शहर को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया, ऐसा कौन सा ऐसा जगह था? शहर को तीन पार्ट में डिवाइड करने का मतलब ये उस समय हड़प्पा काल की बात कर रहा हूँ मैं, सिंधु घाटी सभ्यता की बात कर रहा हूँ, जहाँ पर मेनली मुख्यतः जितने भी जगह या स्थान हड़प्पा काल में मिले हैं, स्थल जो मिले हैं, पुरातात्विक स्थल जो मिले हैं, वो स्थलों में ऐसा था कि शहर मुख्यतः दो पार्ट में डिवाइड थे, मुख्यतः दो पार्ट में डिवाइड थे। दो पार्ट में बोलने का मतलब एक ऐसा ऊंचा स्थल था जहां पर आपके उच्च कुल के लोग रहा करते थे और एक निम्न स्थल हुआ करता था जहां पर आपके लोअर लैंड बोलना चाहिए, लोअर लैंड, जहां पर आपके निम्न कुल के या निम्न वर्ग के लोग रहा करते थे। जैसे राजा, राजा मंत्री या व्यापारीगण जो उच्च वर्ग के लोग हैं वो लोग ऊपर रह गए, और जो निम्न यानी छोटे काम करने वाले या प्रजा है, जनता है, वो कहाँ रहती थी? लोअर में। तो ये दो पार्ट में मोस्टली डिवाइड रहती थी। जितनी भी हड़प्पा काल में, हड़प्पा काल में जितने भी स्थल मिले हैं दो पार्ट में डिवाइड। बट एक ऐसा जगह था जहां पर शहरों को, नगरों को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया, यानी तीसरा पार्ट भी एक ऐसा जगह बनाया गया, एक तीसरा पार्ट भी आया जहां पर इसे बोलेंगे मीडियम लैंड या मध्यम स्थल, जहां पर यहां पर आपके सैनिकों को रखा गया, ये माना गया सैनिकों को रखा गया, यहाँ पर सैनिकों को रखा गया। तो इसी जगह को ऐसा तीन पार्ट यानी दो और ये क्या हो गया तीसरा पार्ट, ऐसे तीन पार्ट में डिवाइड किया गया स्थल आपको कहाँ पर मिलेगा? तो ये स्थल मिलेगा आपको धौलावीरा में। और ये धौलावीरा कहाँ पड़ेगा आपका? गुजरात में। गुजरात में धौलावीरा कहाँ पड़ता है? गुजरात में। और इसे याद रखिएगा, धौलावीरा बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एक और चीज़ से आपका प्रश्न बनता है धौलावीरा से रिलेटेड। तो वो क्या बनता है कि जल प्रबंधन की उत्तम व्यवस्था, जो आज के टाइम में जल है तो कल है का नारा जो लगाया जाता है कि जल है, आज अगर जल को संरक्षण नहीं करेंगे तो कल के दिन में हमें जल के लिए भुगतना पड़ेगा। इस चीज़ को उस हड़प्पा काल के लोगों में आपका धौलावीरा के लोग पहले से जान चुके थे और इन्होंने जल को संरक्षित करना चालू कर दिया था। वाटर मैनेजमेंट सिस्टम इनका बहुत बेस्ट हुआ करता था। यूपीएससी का क्वेश्चन भी रहा है कि वाटर मैनेजमेंट सिस्टम या ये जल प्रबंधन की उत्तम व्यवस्था आपकी कहाँ बेस्ट देखने मिलती है, तो वो कौन सी प्लेस है? धौलावीरा। और हड़प्पा कालीन नवीन स्थलों में सबसे जो नवीन स्थल यानी जो उस समय खोजे गए उनमें नवीन स्थल कौन सा है, तो यही धौलावीरा है। और इसे यूनेस्को ने भी, यूनेस्को ने भी वर्ल्ड हेरिटेज घोषित किया है। जस्ट अभी का करंट अफेयर का भी क्वेश्चन रहा है कि चालीसवें नंबर का, फोर्टीन्थ नंबर का यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज किसे घोषित किया गया, तो वो भी कौन सा है? धौलावीरा ही है। तो ये कहाँ पड़ेगा आपका? गुजरात में। तो इसे बिल्कुल याद रखिएगा क्योंकि इससे प्रश्न बनने की संभावना बहुत ज़्यादा है। चलिए अगला प्रश्न, सैंधव सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता, इंडस वैली सिविलाइजेशन जिसे आप बोलते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन में आपको ग्रेट बाथ, ग्रेट बाथ ये क्या है आपका? ग्रेट बाथ, ग्रेट बाथ महास्नानागार जिसे कहा गया, ये कहाँ से प्राप्त हुआ है? बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि ग्रेट बाथ या महास्नानागार आपको कहाँ मिला है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन देख लीजिए आप, मोहनजोदाड़ो, हड़प्पा, लोथल, कालीबंगा। चार ऑप्शन दिखे आपको, जिसमें मोहनजोदाड़ो जो है जहां पर आपको स्नानागार मिला है, स्नानागार मिला है कहाँ से? A, option number A, Mohenjodaro से आपको क्या मिला है? स्नानागार या ग्रेट बाथ।
ग्रेट बाथ या स्नानागार मिला। साथ ही साथ एक प्रश्न और पूछेगा कि आपको डांसिंग गर्ल, ब्रॉन्ज की बनी हुई नर्तकी की मूर्ति या कांस्य की <coughs> कांस्य की बनी नर्तकी की मूर्ति आपको कहाँ पर मिली है? तो कांस्य की बनी नर्तकी की मूर्ति भी आपको कहाँ से मिली है? ये भी आपको मोहनजोदाड़ो से ही मिली है। तो ये क्वेश्चन, ये दो क्वेश्चन आपको हमेशा पूछता है कि कांस्य की बनी नर्तकी की मूर्ति या डांसिंग गर्ल जो है आपको कहाँ पर मिली है, तो आप बताएंगे कहाँ पर, तो वो ऑप्शन होगा क्या? मोहनजोदाड़ो, मोहनजोदाड़ो, मोहनजोदाड़ो। और ये मोहनजोदाड़ो जो आपको मिलेगा ये मिलेगा आपको, इस प्लेस को भी जान लीजिए थोड़ा सा, इसे खोजा गया था 1922 में, 1922 में इसे खोजा गया मोहनजोदाड़ो को। हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो दोनों को ट्विन कैपिटल भी बोला गया है, जुड़वा राजधानी भी बोला गया है। साथ ही साथ 1922 में इसे खोजा था राखल दास बनर्जी ने, राखल दास बनर्जी के द्वारा इसे खोजा गया, राखल दास बनर्जी के द्वारा खोजा गया। और स्थान था पाकिस्तान और नदी थी सिंधु नदी। सिंधु नदी के तट पर आपका खोजा गया स्थल कौन सा है? मोहनजोदाड़ो, मोहनजोदाड़ो। तो हम कोशिश ये कर रहे हैं कि आपको एक प्रश्न के साथ कुछ और जानकारियां दें जो आपके एग्जाम में प्रश्न बनते हैं। तो ये दो पॉइंट आप याद रखिएगा कि महास्नानागार या ग्रेट बाथ, साथ ही साथ कांस्य की बनी नर्तकी की मूर्ति आपको कहाँ मिल रही है, तो मिल रही है ये आपको मोहनजोदाड़ो में। चलिए अगला देख लेते हैं क्वेश्चन। <clears throat> सिंधु घाटी के लोग, सिंधु घाटी के लोग या इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोग, हड़प्पा कालीन लोग जो पूजा किसकी करते थे, पूजा किसकी करते थे? तो सिंधु घाटी सभ्यता के समय हमें एक ऐसा सिक्का या सील्स मिले हैं, मुहरें मिली हैं, जिसमें एक भगवान की या एक देवता की आकृति हमें नजर आती है। और वो देवता की आकृति कैसी है? वो देवता की आकृति कुछ इस प्रकार थी कि तीन सर वाले एक देवता हैं जिनके नीचे बहुत सारे पशुओं की आकृति बनी हुई है और उन्हें बोला गया पशुओं का देवता, पशुओं को देवता और पशुपतिनाथ नाम रखा गया। और पशुपतिनाथ यानी आज के वर्तमान के क्या है शिव जी, बट उस समय जैसे शिव जी तो थे नहीं, तो उस समय के जो उनके प्रमुख देवता बोले गए, जो सिक्के में हमें जो आकृति मिली वो मिली किनकी? पशुपति की। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा कि सिंधु घाटी के लोग जिनकी पूजा करते थे वो क्या थे? आपके पशुपति थे, पशुपति। अगला प्रश्न, सिंधु घाटी सभ्यता या Indus valley civilization, Indus valley civilization के बारे में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? रॉन्ग, इनमें से कौन सा आपका गलत है उसे आपको चूज करना है। ठीक है, चलिए देख लेते हैं। नगरों में नालियों की सुदृढ़ व्यवस्था। ठीक, हड़प्पा कालीन लोग आज के टाइम के लोगों से बहुत बेटर हुआ करते थे। उनका सिटी डेवलपमेंट का सिस्टम, अर्बनाइजेशन सिस्टम, पहला नगरीकरण सभ्यता बोला जाता है किसको? हड़प्पा को, है ना। आपको लगता होगा हम लोग आज के टाइम में बेस्ट है, बट ऐसा नहीं है। वहाँ के लोग भी प्रॉपर जानते थे कि नालियों को बनाना चाहिए, पानी को व्यवस्थित करके रखना चाहिए, रोड को साफ करना चाहिए। आज के टाइम के नहीं कि कई जगह नालियों के ऊपर ही लोग घर बना लेते हैं, ये स्थिति है। तो वहाँ के लोग ऐसे नहीं थे, प्रॉपर उनके पास नालियों की सुदृढ़ व्यवस्था हमको देखने मिली है, ये तो बात गलत नहीं है।
ठीक है, ये सही बात है। वैसे ही व्यापार और वाणिज्य में उन्नत दशा थी। वाणिज्य के बारे में भी आपको जानकारी मिलेगी कि यहाँ पर ईरान के, ईरान इराक से भी व्यापार हुआ करता था और ईरान की मुहरें भी आपको लोथल जो गुजरात में है वहाँ पर ईरान की मुहरें या पर्शियन मुहरें भी आपको सील्स भी आपको मिली है। तो आप कैसे बोल सकते हैं कि वहाँ का बिजनेस उतना अच्छा नहीं रहा होगा। तो यहाँ पर उन्नत दशा में था, बिजनेस जो था बहुत अच्छा था। ठीक है, तो ये पॉइंट भी सही है। मातृ देवी की उपासना की जाती थी। तो हमें, हम जाते हैं जब कहाँ, हड़प्पा में, हड़प्पा में तो हड़प्पा में हमें जानकारी मिलती है कि वहाँ पर एक मातृ देवी की मूर्ति मिली है, मातृ देवी की मूर्ति। तो यहाँ पर वो कहीं ना कहीं मातृ सत्तात्मक रूप से हमें जानकारी मिलती है कि मातृ सत्तात्मक मैट्रियाचल थे, है ना। तो यहाँ पर अगर वो मातृ देवी की पूजा कर रहे हैं तो ये बात भी कहीं ना कहीं सही है। और लास्ट एक पॉइंट देखने मिल रहा है हमें, लास्ट पॉइंट देखने मिल रहा है, ये पॉइंट है आपका लोगों को, उन लोगों को लोहे से परिचित थे। तो हड़प्पा काल को एक नाम से और जानते हैं हम लोग, तीन नाम से जानते हैं इसे, Indus valley civilisation, Harappa civilisation दूसरा, और तीसरा नाम हम लोग देते हैं इसे, तीसरा नाम हम लोग बोलते हैं इसे ब्रॉन्ज एज, ब्रॉन्ज एज बोलते हैं। तो ब्रॉन्ज एज अगर मैं बोल रहा हूँ, कांस्य युगीन सभ्यता अगर इसे मैं बोल रहा हूँ, तो कांस्य युगीन बोल रहा हूँ, तो यहाँ पर कहीं पर भी लोहे की खोज नहीं हुई थी। तो ये लोग लोहे से परिचित नहीं थे, तांबे से परिचित थे, कांसे से परिचित थे, बट ये लोग लोहे से परिचित नहीं थे। तो हमारा कौन सा ऑप्शन गलत हो जाएगा? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो है असत्य है, यानी ऑप्शन नंबर डी इसके अकॉर्डिंग हमारा क्या होना चाहिए, सही होना चाहिए। क्लियर है? ठीक है, तो ऑप्शन को आपको ध्यान से पढ़ना है, कई बार आपको इस प्रकार के क्वेश्चन भी दिए जा सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। वस्त्रों के लिए कपास की खेती प्रारंभ की गई थी। सबसे पहले बार वस्त्र यानी कपड़ों की यानी वस्त्र के लिए जो कॉटन है, कपास की खेती कहाँ की गई, कौन से देश में की गई? तो यहाँ पर देखिए मिस्र में, मेसोपोटामिया में, मध्य अमेरिका में, भारत में। तो यहाँ पर ये पूछना चाह रहा है एक्चुअल में ये बात चल रही हड़प्पा काल की। तो हड़प्पा काल में भारत में ही हड़प्पा कालीन लोगों ने पहली बार कपास की खेती की और कपास को यूनान के लोगों ने सिंडोन कहा था। ठीक है, मैं क्या बताया, पहले इसका ऑप्शन हम लोग करेक्ट लगा लेते हैं। वस्त्रों के लिए कपास की खेती भारत में ही प्रारंभ भारत में ही प्रारंभ हुई। और भारत में कब? जब आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन चल रहा था, इंडस वैली सिविलाइजेशन का टाइम चल रहा था। और इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोगों ने उस समय कपास की खोज की, कपास की। और जब यूनान के लोगों ने इसे देखा, इस कपास को, तो उसे कहा, एक शब्द दिया, एक नाम दिया, सिंडोन। सिंडोन क्या कहा इस कपास को? सिंडोन कहा, सिंडोन कहा। और कई बार हड़प्पा सभ्यता को हम सिंडोन सभ्यता के नाम से भी जानेंगे, सिंडोन सभ्यता, क्योंकि इन्होंने क्या किया, कपास की खोज की। और इस कपास के जो वस्त्र के अवशेष एविडेंस भी मिले हैं वो आपको मोहनजोदाड़ो में मिले हैं। क्लियर है? इतनी चीज़ों को याद रखिएगा। कपास को क्या कहा गया है? सिंडोन कहा गया है।
चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से कौन सा स्थल हड़प्पा से संबंधित नहीं है? ठीक है, सबसे पहली चीज आपको हड़प्पा में कौन-कौन से स्थल हैं अगर वो याद हैं तभी आप बता पाएंगे कि कौन से स्थल इसमें से, आ, कनेक्ट नहीं है। तो यहाँ पर देख लेते हैं हम लोग कौन-कौन से पॉइंट है आपके पास। दैमाबाद, मांडा, आलमगीरपुर और अतरंजी खेड़ा। दैमाबाद, मांडा, आलमगीरपुर और अतरंजी खेड़ा। ठीक है, तो यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ ये कौन-कौन से प्लेस हैं पहले। तो यहाँ पर जो चार स्थल हुए, चार दिशाओं को बताते हुए, यानी जो विस्तार मिला आपका हड़प्पा सभ्यता का जो विस्तार मिला चार क्षेत्रों में मिला। तो चार क्षेत्रों में कैसे कैसे, नॉर्थ, ईस्ट, साउथ और वेस्ट, चारों क्षेत्र में, चारों क्षेत्र में ये हो गया आपका नॉर्थ, ये हो गया साउथ, ये हो गया आपका वेस्ट और ये हो गया ईस्ट। तो आपका नॉर्थ में जो सबसे उत्तरी छोर में जो स्थान था जो आपको जम्मू कश्मीर में मिलेगा वो जगह था आपका मांडा। वो कौन सा जगह था? मांडा। यानी ये विस्तार है ना, विस्तार है, इस चीज़ को याद रखिएगा, विस्तार है मांडा। और यहाँ पर जो आपका पश्चिमी छोर था वो था आपका सुतका गेंडोर, एक जगह का नाम है सुतका गेंडोर। ठीक है, जगह कौन सा? सुतका गेंडोर, सुतका गेंडोर। फिर आपका जो पूर्वी छोर है, पूर्वी छोर, पूर्वी छोर का जो नाम हमें मिलेगा वो मिलेगा आलमगीरपुर। यूपी में एक जगह पड़ेगा जिसको हम लोग क्या बोलेंगे? आलमगीरपुर। और सबसे दक्षिणी छोर जो महाराष्ट्र में एक जगह पड़ेगा उसे हम लोग बोलेंगे आपका दैमाबाद। महाराष्ट्र में एक जगह पड़ेगा उसे बोलेंगे हम लोग दैमाबाद, दैमाबाद। तो अब अगर मैं बताऊं तो ये सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार हो गया, ये जो चार क्षेत्र मिल गए, तो इनमें से देख के बताइए कौन सा ऐसा ऑप्शन लग रहा है जो इसमें सम्मिलित नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है अतरंजी खेड़ा, वो सिंधु घाटी सभ्यता का समय का नहीं है। अतरंजी खेड़ा वह स्थान है जहां से आपकी पहली बार लोहे की खोज की गई। ठीक है, तो ये सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित नहीं है। चलिए अगला देख लेते हैं। वर्ण व्यवस्था से संबंधित पुरुषसूक्त में मूलतः पाया जाता है। पुरुषसूक्त ऋग्वेद के, ऋग्वेद के दसवें मंडल में, ऋग्वेद के दसवें मंडल में पुरुषसूक्त लिखा हुआ है। पुरुषसूक्त, पुरुष सूक्त यहां पर मिलता है हमें। और इस पुरुषसूक्त में पूछ रहा है कि क्या पाया जाता है, अथर्ववेद, सामवेद, ऋग्वेद और मनुस्मृति। ठीक है, तो पुरुषसूक्त जैसे कि मैंने बताया ये आपको कहाँ मिला? ऋग्वेद में, ऋग्वेद के दसवें मंडल में। तो पहले चीज तो यहीं से आपका ऑप्शन तो क्लियर हो गया, ऑप्शन तो क्लियर हो गया कि आपको ये कहाँ मिल रहा है, ऋग्वेद में मिल रहा है, ऋग्वेद में। अब इसमें वर्ण व्यवस्था है, नहीं वर्ण व्यवस्था बोला, देखो वर्ण व्यवस्था से संबंधित मूलतः पाया जाता है। अब ये वर्ण व्यवस्था से संबंधित क्या बात कही गई है इसमें, तो पुरुषसूक्त में ही बताया गया था कि हम जो समाज को चार भागों में या वर्ण को चार विभाजन करते हैं, जिसमें पहला हमें देखने मिलता है ब्राह्मण, दूसरा हमें ऋग्वेद में देखने मिलता है दूसरा जिसे हम लोग बोलते हैं क्षत्रिय, दूसरा वर्ग है क्षत्रिय, तीसरा वर्ण हम जिसे मानते हैं वो है आपका वैश्य, वैश्य है, और चौथा वर्ण है आपका शूद्र। तो ये चार आपका विभाजन देखने मिलता है, मूलतः पाया जाता है ऋग्वेद के पुरुष सूक्त में। अब यहां पर हुआ क्या, यहां पर बोला गया है ऋग्वेद में कि जो ब्रह्मा के मुख से या मस्तिष्क से जो निकले हैं वो कौन निकले हैं, ब्राह्मण। ब्रह्मा की भुजाओं से जो निकले हैं वो निकले हैं क्षत्रिय, और वैश्य जो है जांघों से निकले हैं और पैरों से शूद्रों को निकला माना गया है। और इस प्रकार से उन्होंने क्या किया, इसका विभाजन किया। शुरुआती दौर में ऋग्वैदिक काल में जब विभाजन हुआ था तो ये विभाजन जो था, याद रखिएगा, ये आजकल का जातिगत विभाजन नहीं था, ये केवल और केवल कर्म के आधार पर, जो जैसा कर्म करेगा उसमें उस, उस कैटेगरी में या वर्ण में चला जाता था वो व्यक्ति। तो यहाँ पर मैंने क्या बताया, ये जो विभाजन भी आप देख रहे हैं ये किस आधार पर है, कर्म के आधार पर, कर्म के आधार पर विभाजन किया गया है। तो यहाँ पर ये विभाजन भी आपको जो देखने मिल रहा है कर्म के आधार पर, कर्म के आधार पर विभाजन किया गया चार वर्ण में। तो इन चीजों को याद रखिएगा, ऋग्वेद के दसवें मंडल में पुरुष सूक्त में, पुरुष सूक्त में चार वर्ण विभाजन है। और ऋग्वेद में कुल कितने मंडल है पूछेगा तो आपको बताना है दस मंडल, कुल दस मंडल है। अगला प्रश्न, ऋग्वेद के गायत्री मंत्र के रचयिता कौन थे? तो ऋग्वेद में जिन्होंने गायत्री मंत्र को रचित किया या बनाया वो कौन थे? विश्वामित्र, अंगिरस, वशिष्ठ या अगस्त्य ऋषि। तो गायत्री मंत्र जो आज के टाइम में हम ओम भूर्भुवस्व तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्, ये जो मंत्र हम लोग आज के टाइम में पढ़ते हैं यह मंत्र ऋग्वेद से लिया गया। और ऋग्वेद में जहाँ से लिया गया, जिन्होंने इस चीज़ को लिखा वो कौन थे? ए विश्वामित्र। विश्वामित्र ने इसे लिखा था और ये हमें ऋग्वेद के तीसरे मंडल से मिलता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से चार वेदों में से एक में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन है। तो चार हमारे पास वेद हैं जिसमें जादुई माया, वशीकरण, जादू टोना टोटका, ये सब बातें लिखी गई हैं। तो उस समय पर आपके चार वेद हुए थे, चार वेदों की रचना हुई थी, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, सामवेद। तो इन चार वेदों में से कौन सा है जिसमें वशीकरण के बारे में चर्चा की गई है, जादुई चर्चा की गई है? तो यहाँ पर पहले हम लोग जान लें कि ऋग्वेद जो है सबसे प्राचीन, सबसे प्राचीन जो वेद है, सबसे पहला जो वेद का निर्माण हुआ था वो वेद था आपका ऋग्वेद। ऋग्वेद के बाद ही अन्य वेदों का निर्माण हुआ और सबसे नवीन जो वेद हुआ वह हुआ अथर्ववेद, वह हुआ अथर्ववेद। और इसी अथर्ववेद में पूरी ये जादुई माया, वशीकरण, ये सब चीज़ें दी गई हैं, जादू टोना टोटका जैसी चीज़ें दी गई हैं। तो यहाँ पर आपका कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी, जिसमें आपका जादुई माया और वशीकरण वाली बातें लिखी गई हैं, लिखी गई हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम। निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी नदियां हैं जिनका नाम है अस्कनी? वैदिक कालीन जो नदी है अस्कनी किसे कहा गया है? यानी आज के टाइम में वर्तमान में हम लोग बहुत सारी नदियां देखते हैं, बट प्राचीन वैदिक काल में इनका नाम अलग अलग हुआ करता था। तो यहाँ पर एक नदी का नाम दिया गया है अस्कनी, और आपको पूछा है कि इनमें से कौन सी नदी है जिसे अस्कनी कहा गया है। तो पहले हम देख लेते हैं कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। तो ब्यास, रावी, चिनाब या झेलम। तो ये जो अस्कनी है, अस्कनी है वो किसे कहा गया है? चिनाब को। चिनाब का ही नाम अब क्या मिलता है, क्या मिलता है यहाँ पर? अस्कनी मिलता है। साथ ही साथ झेलम का जो नाम आपको मिलेगा वैदिक कालीन नाम, वह मिलेगा क्या? वितस्ता। वितस्ता। झेलम का नाम क्या मिलेगा? वितस्ता। व्यास का वैसे ही आपको नाम मिल जाएगा विपासा। विपासा ये वैदिक कालीन नाम पूछा जाएगा भाई, याद रखिएगा, ये पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है, पूरे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन ही आपको कराए जा रहे हैं, है ना। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को अगर आप कर लेते हैं तो एक आपको आइडिया मिल जाता है कि आगे के चलकर कि प्रश्नों को आप कौन से टॉपिक को पढ़ना है और कितना वेटेज उसका देना है। तो जैसे कि वैदिक कालीन अगर नाम अगर आपको पूछ लिया एक नदी का, तो बाकी नदियों के भी नाम आप याद कर लीजिए, ताकि आपको अगर ऐसा तो नहीं यही क्वेश्चन आएगा, वो दूसरे क्वेश्चन को पूछ सकता है, अगले बार क्वेश्चन ये पूछ ले ये वितस्ता कौन सी नदी का नाम है, तो आप बताएंगे झेलम, ठीक है। वैसे ही रावी, रावी को बोला गया, रावी को परुष्णी बोला गया, रावी को परुष्णी। रावी का नाम आपको क्या मिलेगा? परुष्णी मिलेगा। तो ऑप्शन नंबर सी आपका क्या है, इसके अकॉर्डिंग क्या है, करेक्ट है। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम लोग। नचिकेता आख्यान का उल्लेख मिलता है। नचिकेता, नचिकेता कौन है सबसे पहले ये समझ लें, और उसके बाद फिर नचिकेता के बारे में इनमें से किस में, अथर्ववेद में, शतपथ ब्राह्मण में, कठोपनिषद में या बृहदारण्यक उपनिषद में, किस में आपको जानकारी मिलती है नचिकेता के बारे में। तो सबसे पहले जानते हैं, एक नचिकेता नाम का एक बालक हुआ है ना, जिसके उसके पिता ने, उनके पिता ने क्या किया था, इस नचिकेता को यम को दान कर दिया था, और बालक ने उसकी बात को क्या दिल पर ले लिया और ये बिल्कुल यम के पास चला गया। और यम के पास तो जा नहीं सकता था, तो कब्रिस्तान या जहाँ पर शवदाह होता है, जहाँ पर जलाया जाता है लोगों को, उस जगह पर जाता है और बहुत दिन तक इंतजार करता है कि यम आएंगे और यम के पास मुझे मेरे पिता ने दान कर दिया है तो मुझे उनके पास जाना है। वो इस जिद पर बैठ गया था। एक दिन यमराज आते ही हैं, यमराज आते हैं और उस बालक से पूछते हैं, तुम यहाँ, तुम्हारा तो अभी यानी कि समय नहीं आया है, सबका एक जन्म और मरण का समय निश्चित है और आपका भी समय नहीं आया है, भले आपके पिता ने ध्यान दे दिया हो, गुस्से में कह दिया हो, बट आपका समय नहीं आया। बट बच्चा तो जिद में था क्योंकि वह पिता की आज्ञा का पालन करते हुए आ गया था। अब जो यम और नचिकेता, जो बालक है, एक यमराज यानी यम और नचिकेता, ये दोनों में अब क्या होगा, डिस्कशन होगा, संवाद होगा। इसी डिस्कशन और संवाद को एक पुस्तक में लिख लिया गया।
एक उपनिषद में लिख लिया गया और उस उपनिषद का ही नाम है कठोपनिषद। उस उपनिषद का ही नाम है क्या? कठोपनिषद। तो ये सब चीज़ें जो लिखी गई है वो किसमें लिखी गई है? कठोपनिषद में लिखी गई है। तो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? Option number C, Kathopanishad. Kathopanishad में बातें कही गई हैं, कठोपनिषद में बातें कही गई हैं। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी करेक्ट हो जाएगा, जिसमें नचिकेता और यम के संवाद का या डिस्कशन का उल्लेख हमको मिलता है। क्लियर है? ठीक। अगला प्रश्न, ऋग्वेद में उल्लिखित प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध निम्न में से कौन सी नदी के किनारे होता है? ठीक है, ये दस राजाओं का युद्ध था जिसमें एक राजा सुदास करके हुआ करते थे। राजा सुदास और दस राजाओं के बीच में उस समय लड़ाई हुआ हुई थी। राजा सुदास, राजा सुदास और दस राजाओं के बीच लड़ाई हुई, जिसे दस राजाओं का युद्ध कहा गया। अब आपको पूछता है ये कौन सी नदी के किनारे हुआ। अब यहाँ पर देखिए, आपको ये जो नदियों का नाम दिया हुआ है, परुष्णी, सरस्वती, विपाशा, अस्कनी, चारों नदियाँ क्या दिख रही हैं? वैदिक कालीन नदियों के नाम। आपके प्रेजेंट टाइम के रिवर्स के नाम, नदियों के नाम नहीं लिखे हुए हैं। तो आपको अगर वहाँ पर वैदिक कालीन नाम, शायद आप प्रेजेंट टाइम की नदियों के नाम भी याद करके गए हैं, तो अगर वैदिक कालीन याद नहीं है तो आप इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो पहले देख लेते हैं यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन क्या है। तो यहाँ पर जो दस राजाओं का युद्ध हुआ था वो हुआ था रावी नदी के तट पर, और रावी नदी को क्या बोला गया है? परुष्णी नदी बोला गया है, परुष्णी बोला गया है। साथ ही साथ सरस्वती तो जानते ही हैं, सरस्वती जो आज के टाइम में अदृश्य नदी मानी जाती है और नदी तमा या नदियों की देवी भी कहा जाता है। वैसे ही अस्कनी अभी बताया गया कि चिनाब नदी को कहा गया और साथ ही साथ विपाशा व्यास नदी कहा गया। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? परुष्णी, परुष। अगला प्रश्न, निम्न में से किसे भारतीय परमाणुवाद का जनक कहा जाता है? भारतीय परमाणुवाद यानी परमाणु की खोज करने वाले कौन थे? तो इनमें से चार यहाँ पर दिख रहे हैं आपको, महर्षि कपिल, महर्षि गौतम, महर्षि कणाद और महर्षि पतंजलि। ये चारों के चारों आपके दर्शन से जुड़े हुए षड दर्शन के व्यक्ति हैं जिन्होंने प्रतिपादन किया है अलग-अलग दर्शनों का। तो अलग-अलग दर्शन में यहाँ पर आपके जो कणाद हैं, कणाद, उन्होंने ही यहाँ पर वैशेषिकी, वैशेषिकी की जानकारी दी और उसमें ही परमाणुवाद के बारे में जानकारी दी। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा? महर्षि कणाद। उसके अलावा भी जो हमारे पास अन्य ऑप्शन है उसे भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर ए ऑप्शन जो दिया हुआ है कपिल, कपिल है ना, तो कपिल मुनि ने जो प्रतिपादन किया था या जो दर्शन दिया था उसे, उस दर्शन को हम लोग बोलते हैं सांख्य दर्शन। क्या दर्शन बोलेंगे उसे? सांख्य दर्शन बोलेंगे, सांख्य दर्शन, सांख्य दर्शन। वैसे ही अगर महर्षि गौतम की बात करूं, महर्षि गौतम, गौतम ने जो आपका, अ, बोलना चाहिए दर्शन जो दिया उसे कहा जाता है जैमिनी।
सॉरी, गौतम ने जो आपको दर्शन दिया उसे कहा जाता है न्याय। न्याय, यहाँ पर गौतम ऋषि ने जो दर्शन दिया उसे हम कहते हैं न्याय। न्याय, क्लियर। वैसे हम देखते हैं महर्षि पतंजलि। पतंजलि के बारे में, पतंजलि योग से रिलेटेड है, इस चीज़ को तो हर कोई जानता है। तो पतंजलि जी ने जो आपका दर्शन दिया वो कौन सा दर्शन है? योग दर्शन, योग दर्शन, ठीक है। तो यहाँ पर इन दर्शन को आपको अलग-अलग पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन ये हो सकता था कि सांख्य दर्शन किसने दिया, तो आप बताएंगे सांख्य दर्शन किसने दिया? महर्षि कपिल ने दिया, महर्षि कपिल ने दिया। चलिए अगला प्रश्न, कश्मीर में कनिष्क के काल में जो बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी उसकी अध्यक्षता निम्नलिखित में से किसने की थी? किसने की थी? यानी जो बौद्ध संगीति, याद होगा आपको, जब महात्मा बुद्ध की मृत्यु हुई उसके पश्चात चार बौद्ध संगीति हुई। तो एक जो संगीति हुई थी वो कनिष्क के टाइम में हुई थी, और कनिष्क के टाइम में जो हुई थी वो हुई थी चतुर्थ बौद्ध संगीति, यानी चौथी बौद्ध संगीति हुई थी, फोर्थ बौद्ध काउंसिल, काउंसिल ये हुई थी। तो यहाँ पर जो उस पूछा है कि यहाँ पर निम्नलिखित में से अध्यक्षता किसने किया था, अध्यक्षता किसने किया था, ये आपका क्वेश्चन है। चलिए, तो यहाँ जो इनका प्रेसिडेंट बना था उसके बारे में आपको पूछा हुआ है। देखिए, पार्श्व, शूद्रक, नागार्जुन और वसुमित्र, वसुमित्र। तो इसमें करेक्ट आंसर यहाँ पर अध्यक्ष जो थे वो कौन थे? वसुमित्र थे। चौथे बौद्ध संगीति इस समय हुई थी इनके टाइम में, कनिष्क के दरबार में, कनिष्क के टाइम में चौथी बौद्ध संगीति, फोर्थ बौद्ध काउंसिल, फोर्थ बौद्ध काउंसिल, बौद्ध संगीति हुई थी। अभी जब चौथी बौद्ध संगीति हुई, चौथी बौद्ध संगीति हुई तो वसुमित्र के साथ एक और व्यक्ति उपाध्यक्ष के रूप में बैठे, वाइस प्रेसिडेंट के रूप में, और उनका नाम था अश्वघोष। अश्वघोष। तो वसुमित्र के साथ कौन थे आपके? अश्वघोष भी हुए, अश्वघोष भी हुए। वसुमित्र के साथ कौन गए थे आपके? अश्वघोष गए थे। तो ये क्या थे आपके? उपाध्यक्ष थे। वसुमित्र के साथ कौन गए उपाध्यक्ष में? अश्वघोष। तो कई बार अगर मान लो कि बात आपका अध्यक्ष का नाम नहीं दिया है और उपाध्यक्ष का नाम दे दिया है, अश्वघोष का नाम दे दिया, तो आप वसुमित्र की जगह किसका नाम लगाएंगे? अश्वघोष। एक बार जो व्यापम का एक बार पेपर हुआ था तो इस वसुमित्र का नाम को यहां पर लिखा हुआ था वसुबंधु, वसुबंधु। तो बहुत सारे बच्चों ने इस नाम को टिक लगा दिया था वसुबंधु को। तो आपको ऐसा नहीं करना है, क्योंकि देखिए वसुबंधु अलग है, वसुमित्र अलग है, नाम अलग अलग है। तो आपको वसुबंधु टिक नहीं लगाना था। उस समय पर एक और ऑप्शन दिया होता अश्वघोष। अगर वसुमित्र नहीं दिया है तो फिर से बताऊं मैं, आप टिक किसको लगाएंगे? अश्वघोष को। और वसुबंधु नाम ये एक दो बार आपको पेपर में पूछा हुआ है, तो आप ध्यान दीजिएगा वसुबंधु वाले ऑप्शन को आप टिक नहीं लगाएंगे। चौथी बौद्ध संगीति कहाँ हुई? कनिष्क के टाइम में कुंडलवन कश्मीर में हुई थी चौथी बौद्ध संगीति। क्लियर है? महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ? महापरिनिर्वाण यानी महात्मा बुद्ध की मृत्यु कहाँ पर हुई? बहुत आसान सा प्रश्न है।
महापरिनिर्वाण मृत्यु। हाँ, ये टेक्निकल वर्ड जो महापरिनिर्वाण लिखा हुआ है ये थोड़ा सा कंफ्यूज करता है, इसके बारे में छोटा सा मैं एक डिस्कशन करूंगा। पहले हम लोग ऑप्शन देख लेते हैं। लुम्बिनी, बोधगया, कुशीनगर, कपिलवस्तु। तो महात्मा बुद्ध की जो मृत्यु हुई वो हुई आपके कुशीनगर में, कुशीनगर में। तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है। और महात्मा बुद्ध के बारे में, जन्म के बारे में पूछेगा तो जन्म के बारे में क्या बोलेंगे हम लोग? लुम्बिनी में इनका क्या हुआ था? लुम्बिनी नेपाल में महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ। अब महापरिनिर्वाण के बारे में इसको एक थोड़ा सी चीज़ों को समझाता हूं मैं आपको। यहाँ पर देखिए, एक्चुअल में यहाँ पर ये महापरिनिर्वाण तीन शब्दों से मिलकर बना है। एक है आपका निर्वाण, फिर है आपका परिनिर्वाण, परिनिर्वाण, फिर है आपका महा, महापरिनिर्वाण, महापरिनिर्वाण, महापरिनिर्वाण। तो बुद्ध में या बौद्ध धर्म में ये बोला गया कि जिन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई उन्हें बोला गया कि निर्वाण प्राप्त हुआ। क्लियर है? ज्ञान की प्राप्ति हुई उसे क्या बोला गया? निर्वाण बोल दिया गया। साथ ही साथ उस निर्वाण प्राप्त व्यक्ति को अगर मृत्यु प्राप्त हुई तो उसे बोला गया परिनिर्वाण। क्या बोला गया? परिनिर्वाण। ठीक है। बट महात्मा बुद्ध क्योंकि बौद्ध धर्म के संस्थापक थे, जिन्होंने बौद्ध धर्म की स्थापना की, इसी कारण से उनके लिए एक नया शब्द जुड़ा इसमें। परिनिर्वाण तो मृत्यु के लिए हम बोल दिए, बट इस परिनिर्वाण के साथ ही साथ यहाँ पर महावर्ड जुड़े और ये महापरिनिर्वाण शब्द और केवल और केवल महात्मा बुद्ध के लिए यूज़ करते हैं और किसी के लिए यूज़ नहीं करते। क्लियर है? ये चीज़ को याद रखिएगा। महापरिनिर्वाण किन के लिए यूज़ हो रहा है? महात्मा बुद्ध के लिए। तो महापरिनिर्वाण इनको कहाँ प्राप्त हुआ? ये कुशीनगर में प्राप्त हुआ। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। बुद्ध के जीवन की किस घटना को महाभिनिष्क्रमण के रूप में देखा जाता है? ये टेक्निकल वर्ड फिर से मैं बोलता हूं, ये टेक्निकली वर्ड है, है ना, बार बार कंफ्यूज करेगा। ठीक है, तो बुद्ध के जीवन की महाभिनिष्क्रमण किस रूप में जाना जाता है? उनका महापरिनिर्वाण है, उनका जन्म है, उनके गृह त्याग को बोला गया है, या उनके प्रबोधन को बोला गया है। प्रबोधन यानी कि क्या? उपदेश देना। ठीक है, तो यहां पर देखिए उनका जन्म, महापरिनिर्वाण तो उनकी मृत्यु हो गई। उनका जो गृह त्याग है, उन्होंने जब घर को छोड़ा, जब उन्होंने घर को छोड़ा, उस गृह त्याग को ही बोला गया, आ, बोला गया महाभिनिष्क्रमण। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। उन्होंने उनतीस वर्ष, उनतीस वर्ष की उम्र में क्या किया था? गृह त्याग किया था, घर को छोड़ा था। और घर को छोड़ने को हम क्या बोलते हैं? महाभिनिष्क्रमण।
ठीक है, यहाँ पर और कुछ चीज़ें बता देता हूँ। तो यहाँ पर जब इन्होंने घर को छोड़ा, घर को छोड़ा तो ये 29 वर्ष की उम्र में जब घर को छोड़ते हैं, क्योंकि इनको बचपन में ही एक कौंडिल्य नाम के एक ऋषि ने पहले ही इनकी भविष्यवाणी कर दी थी कि आगे चलकर ये जो बालक है ये संन्यास ले लेगा, आप चाहे कितनों राजपाट में से डालने की कोशिश करें ये संन्यास ले लेगा। और राजा ने कोशिश तो की, राजा ने कोशिश की कि ये राजपाट में बिजी रहें, व्यस्त रहें, बट इन्होंने जो संन्यास का मार्ग अपनाया वो चार घटनाओं को देखते हुए अपनाया। चार घटनाओं को, तो चार घटनाएं क्या-क्या थी? तो उन्होंने, उन्होंने चार घटनाएं देखी जिसके कारण उनका हृदय परिवर्तन हो गया, या पूरा जो, आ, उनके मन में जो संन्यास की भावना है, संन्यास की भावना जो उत्पन्न होनी थी वो चार घटनाओं के कारण ही उत्पन्न हुई। एक पहला उन्होंने देखा था एक बीमार व्यक्ति को, एक बीमार व्यक्ति को देखा था, बीमार व्यक्ति को देखा था। दूसरा उन्होंने देखा था एक बूढ़े व्यक्ति को देखा था, बीमार व्यक्ति को देखा, फिर एक बूढ़े व्यक्ति को देखा। फिर तीसरा एक ऐसा व्यक्ति था जिसकी मृत्यु हो गई थी और वो क्या था, एक शव था, एक डेथ बॉडी थी, डेथ बॉडी। क्लियर है। चौथा एक ऐसा व्यक्ति जो संन्यास लिए हुए था और वृक्ष के नीचे क्या कर रहा था, योग या तपस्या कर रहा था। तो इस चार घटनाओं को देखने के बाद ही महात्मा बुद्ध के जीवन में जो बदलाव आया और संन्यास की भावना उत्पन्न हुई, उसके बाद ही उन्होंने 29 वर्ष की उम्र में क्या किया, घर को छोड़ा, घर को छोड़ा। और घर को छोड़ने को ही क्या कहा, गृह त्याग। और गृह त्याग को ही बोला जाता है क्या, महाभिनिष्क्रमण। इस वर्ड को थोड़ा सा ध्यान देंगे। अगला क्वेश्चन, द्वितीय बौद्ध संगीति आपकी कहाँ आयोजित हुई थी? स्थान का नाम भी इंपॉर्टेंट है आपका। तो यहाँ पर दिया हुआ राजगृह, वैशाली, पाटलिपुत्र, काशी। क्लियर है। तो सेकंड बौद्ध संगीति, चौथे के बारे में तो हम जानते ही, चौथा आपका हुआ था कश्मीर में। तो यहाँ पर तीन बौद्ध संगीति के बारे में आपको यही जानकारी मिल जाएगी कि जब पहला अगर बौद्ध संगीति के बारे में पूछा जाए, अच्छा अभी तो पहले देख लेते हैं कि इसका आंसर क्या है। द्वितीय बौद्ध संगीति कहाँ पर हुई? तो द्वितीय बौद्ध संगीति जो हुई थी वो हुई थी आपकी वैशाली में, वैशाली में। तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट है। पहली बौद्ध संगीति के बारे में पूछा जाए तो वो हुआ था आपका, पहली बौद्ध संगीति वो हुई थी आपकी राजगृह में, सेकंड वाली हुई थी आपकी वैशाली में, और तीसरी बौद्ध संगीति पाटलिपुत्र में। और इसी समय आपका मौर्य वंश का सबसे सब बड़ा एक सम्राट, एक शासक बैठा था, उसका नाम था क्या, अशोक। मौर्य वंश के राजा का नाम अशोक, और ये अशोक ही बैठा था इस शासन के टाइम में। इस समय राजा कौन था, पाटलिपुत्र में। पाटलिपुत्र ने राजधानी बनाया था अपनी, और यहाँ पर मगध साम्राज्य का शासन, मगध साम्राज्य में अशोक का शासन चल रहा था। तो अशोक के टाइम में पाटलिपुत्र में तृतीय बौद्ध संगीति हुई। वैसे ही वैशाली में, वैशाली में आपका कालाशोक का शासन चल रहा था। कालाशोक, तो कालाशोक के टाइम में वैशाली में आपकी क्या हुई थी, सेकंड बौद्ध संगीति हुई। श्रवण बेलगोला में गोमतेश्वर की विशाल प्रतिमा किसने स्थापित करवाई थी? किसने स्थापित? Shravan Belagola, very very important. Shravan Belagola बार बार आपको देखने मिलेगा। तो श्रवण बेलगोला में आपको एक गोमतेश्वर की प्रतिमा देखने मिलेगी। पहले आंसर देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर चामुंडराय, कृष्ण प्रथम, कुमारपाल, तेजपाल, ये जो चार ऑप्शन में है उसमें से चामुंडराय एक शासक हैं, चामुंडराय गंग वंश के एक शासक हैं जिन्होंने यहाँ पर गोमतेश्वर की, गोमतेश्वर की प्रतिमा की स्थापना की। तो ऑप्शन नंबर ए। अब ये श्रवण बेलगोला पड़ता कहाँ है? ठीक है, श्रवण बेलगोला पड़ता कहाँ है उसे देख लेते हैं। श्रवण बेलगोला पड़ेगा आपका कर्नाटक में, कर्नाटक में, कर्नाटक के मैसूर में, कर्नाटक के मैसूर में आपका श्रवण बेलगोला पड़ेगा। और ये जैन धर्म के, जैन धर्म के दिगंबर, दिगंबर संप्रदाय से संबंधित है। और यहीं पर दो सौ अंठानवे, two ninety eight, two ninety eight BC में, टू नाइंटी एट बीसी में चंद्रगुप्त मौर्य ने, चंद्रगुप्त मौर्य ने संलेखना, संलेखना विधि के द्वारा या उपवास रख के अपना जीवन क्या किया था, त्याग दिया था, त्याग दिया था। इसी कारण से श्रवण बेलगोला बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ भारतीय इतिहास की जो आज की पहली भाग यानी पहला जो हमारा भाग था प्राचीन भारत का, वो समाप्त होता है। अगला जो हमारा सेशन आएगा इसमें भाग दो आएगा और जो टॉपिक जहां पर आपका एंड हुआ है उसी टॉपिक से आगे बढ़ते हुए हम लोग और कुछ प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। कोशिश यही रहेगी कि एक क्वेश्चन के पीछे आपको दो तीन कुछ और जानकारी दी जाए जो पहले के एग्जाम में पूछी गई हैं और आगे भी आपको si की परीक्षा में हेल्प करेंगे। तो इसी के साथ यह वीडियो हम समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।